नमस्कार में प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं टेडर्स ड्रीम आज की इस एपिसोड में रिलाइंस इंडस्री श्टॉक को डिसकस करेंगे इस समय देखेंगे तो 2561 पे ट्रेड हो रहा है और अवरॉल ट्रेंड अभी भी पोजेटिव हो चुका है तुकि हमने क्या कहा जब तक 2500 के ऊपर है इसमें लॉंग ही करेंगे और जब तक 2460 के नीचे नहीं जाए शॉट करने के लिए नहीं जाएंगे एपिसोड में आगे डिसकस करें से पहला होप की चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिपिकेशन ओन कर लिया है आपने प्रिमियम टेलिग्राम अभी तक अगर जोइन नहीं कर रहा है तो जोइन कर लें बिल्कुल फ्री है इसके साथ ही दोस्तों के साथ जरूर सेयर करेंगे यहां देखें तो इंडिविज्वल न्यूज कुछ भी नहीं है तिरपन मिनट पहले एक न्यूज आई थी जहां रिलाइंस में 22% इंडिया पर्मिशन तू रिटेंड तू बिलियन ओभर एंड अबब थी बिलियन डॉलर इट हैड रेज लास्ट फिसिकल इन वर्ट वस द लार्जेस्ट इंडिकेट लोन फसलिटी नियर यानि इस समय देखेंगे तो इस कंपनी को लगभग मतलब इस प्रकार से देखें तो 20,000 करोर के आसपास के फंड रेज को लेकर के अनुमती रिजर्व बैंक आफ इंडिया से मिल चुका है आगे जैफ रिज के टार्गेट देखेंगे 3-1-2-1-3-1-2-5 के यहां जैफ रिज कह क्या रहा है इंवेश्टर्स फोकस्ट ओन अर्निंग ग्रोथ एं रिटर्न इंक्रिमेंटल कैपेक्स सी फास्टर रेवेन्यू ग्रोथ इन रिटेल एंड एचिलरेटेड ब्रोड बैंड ट्रांजिक्शन ट्रांजेशन इंजियू सी एस्टीडी वीटा ग्रोथ इन ओटीशू ओटूसी एंड कमिशनिंग आफ न्यू इनर्जी इन CYFY24 और यहां हमने न्यू इनर्जी के रेवेन्यू को लेकर के देखा था कि 2030 तक काफी बरा रेवेन्यू कंटिब्यूशन दिख सकता है इसके साती देखें तो यहां देखेंगे रिस्क रिवाड इस फेबरेबल विट इवीटा मल्टिपल फॉर 16% इवीटा ग्रोथ इन और अभी देखेंगे वन साइडेट ट्रेंड के बाद अभी भी चैनल में ही है नीचे के तरफ 2500 के नीचे के जोन को ध्यान में रखेंगे और 2460 के नीचे ही करेंगे और इस समय लोंग है इसके चाहें तो आप SL लेकर के लोंग बने रहें और 2620 के उपर बरा ट्रेंड बरे एक्सपेक्टेशन 2750, 2900 और 3100 के तिन लेवल इंवेस्टर के लिए होगा